हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorial में। दोस्तों, हम लोगों ने अपने इसके पहले वाले वीडियो में पढ़ा था, उत्तर प्रदेश के बारे में जानकारी की थी। उत्तर प्रदेश के वर्तमान जो मुख्यमंत्री, राज्यपाल, सब चीज़ों के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त की थी। आज हम लोग पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश में प्रथम, यानी कि उत्तर प्रदेश में प्रथम मुख्यमंत्री, प्रथम राज्यपाल। तो आज हम लोग इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो उत्तर प्रदेश की जो प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी उनका नाम क्या था? तो सुचेता कृपलानी। क्या नाम था? सुचेता कृपलानी जो थी वो उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। और उत्तर प्रदेश की पहली राज्यपाल महिला जो थी वो थी सरोजिनी नायडू। श्रीमती सरोजिनी नायडू जो है उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल थी। और उत्तर प्रदेश के जो प्रथम मुख्यमंत्री थे वो कौन थे? तो श्री गोविंद बल्लभ पंत थे। कौन थे? उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री श्री गोविंद बल्लभ पंत थे। और उत्तर प्रदेश का जो प्रथम हिंदी दैनिक समाचार पत्र हिंदुस्तान का प्रकाशन हुआ था वो अट्ठारह सौ सत्तासी ईस्वी में प्रतापगढ़ में हुआ था, जिसे काला कांकर के राजा रामपाल सिंह ने शुरू किया था। किसने शुरू किया था? तो ये शुरू हुआ अट्ठारह सौ सत्तासी ईस्वी में प्रतापगढ़ में। और इसकी शुरुआत किसने की? तो काला कांकर के राजा रामपाल सिंह ने शुरू किया था। और उत्तर प्रदेश का जो प्रथम हिंदी साप्ताहिक बनारस अखबार है वो जनवरी 1945 में काशी बनारस से प्रकाशित हुआ। तो हिंदी का प्रथम जो है साप्ताहिक पत्रिका जो थी वो बनारस अखबार, उसका प्रकाशन जनवरी 1945 में काशी बनारस से प्रकाशित हुआ। और उत्तर प्रदेश में प्रथम अंग्रेजी जो दैनिक था उसका नाम क्या था? लीडर। उसका प्रकाशन 1990 ईस्वी में पंडित मदन मोहन मालवीय ने इलाहाबाद से प्रारंभ किया था। और उत्तर प्रदेश के हिंदी के प्रथम गंभीर चिंतन निबंधकार और आलोचक कौन थे? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जो कि बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम से संबंधित हैं। और उत्तर प्रदेश का प्रथम जो विश्वविद्यालय था वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना अट्ठारह सौ सत्तासी ईस्वी में हुई थी। और ये कहाँ पर है? तो वर्तमान प्रयागराज में स्थित है। 1971 में बनारस में रेजिडेंट डेक्कन ने प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना की थी, जिसमें हिंदू धर्म, साहित्य एवं कानून की शिक्षा की व्यवस्था थी। तो सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस में कौन से रेजिमेंट डेक्कन ने प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना की थी, जिसका जिसका आपको पता ही होगा, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। तो यही जो विश्वविद्यालय था इसकी स्थापना सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुई थी। उत्तर प्रदेश तथा भारत की आर्मी की जो प्रथम महिला ब्रिगेड रानी झांसी ब्रिगेड थी वो 23 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी को ब्रिगेड बनी। और भारतवर्ष तथा उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में प्रथम खेलकूद परिषद की स्थापना हुई थी। तो प्रथम खेलकूद परिषद की जो स्थापना हुई थी ये उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में ही हुई है।
और जो प्रदेश की पहली महिला वकील कार्नेलिया सोराबजी थी, जो 1923 ईस्वी में इलाहाबाद उच्च उच्च न्यायालय में वकील थी। तो अगर कहा जाए तो प्रदेश की पहली महिला वकील कार्नेलिया सोराबजी थी, जो 1923 ईस्वी में इलाहाबाद उच्च न्यायालय में वकालत की थी। और भारत, भारतवर्ष तथा उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम ट्रैक्टर का प्रयोग उत्तर प्रदेश में लखीमपुर खीरी में सरदार जोगेंद्र सिंह ने 1904 ईस्वी में किया था। तो भारतवर्ष तथा उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम ट्रैक्टर का प्रयोग उत्तर प्रदेश में लखीमपुर खीरी में सरदार जोगेंद्र सिंह ने 1904 ईस्वी में किया था। आगे भारतवर्ष तथा उत्तर प्रदेश में सबसे पहली सीधी ट्रंक डायलिंग सेवा लखनऊ कानपुर के बीच 26 नवंबर 1960 ईस्वी को शुरू की गई थी। भारत का पहला ग्रामीण बैंक जो है वो मुरादाबाद और गोरखपुर में 2 अक्टूबर 1975 को खोला गया। तो भारत का जो पहला ग्रामीण बैंक था वो मुरादाबाद और गोरखपुर में 2 अक्टूबर 1975 ईस्वी को खोला गया था। और भारत का जो पहला राष्ट्रीय पार्क है 1936 में स्थापित हुआ हैली पार्क, जिसको जिम कॉर्बेट भी कहते हैं, जिसे आज़ादी के बाद रामगंगा पार्क नाम मिला और आज जिसे जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहा जाता है, जो अब वर्तमान समय में उत्तराखंड में स्थित है। और भारत में सर्वप्रथम उर्दू अकादमी की शुरुआत उत्तर प्रदेश में हुई, ये भी इम्पोर्टेंट है। भारत में सर्वप्रथम उर्दू अकादमी की शुरुआत कहाँ हुई? तो उत्तर प्रदेश में हुई। और उत्तर प्रदेश की प्रथम अनुसूचित जाति की पहली महिला मुख्यमंत्री मायावती बनी। तो ये भी क्वेश्चन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश की प्रथम अनुसूचित जाति की महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? तो मायावती बनी। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों में इसको शेयर करें। धन्यवाद।